आप में से बहुत से लोगों को बुगाटी वेरॉन की टॉप स्पीड के बारे में मालूम होगा। ये करीबन 400 से 410 किलोमीटर पर आवर की स्पीड पर भाग सकती है, लेकिन ये इसके इंजन की टॉप स्पीड नहीं है। मतलब कहने का ये है कि इसका इंजन इससे भी ज़्यादा हाई स्पीड के केपेबल है। लेकिन जिस तरीके से आप देखते होगे जब ट्रैक रेसिंग होती है तो वहाँ पर हर एक दो लैप बाद में टायर चेंज किए जाते हैं, लेकिन जब कोई बंदा बुगाड़ी वेरॉन को भगा रहा होगा वो थोड़ी ना रोड पर इसके टायर चेंज करने बैठेगा, जिसकी वजह से इसकी स्पीड को इतने में ही लिमिट रखा गया है ताकि इसके टायर एक्सप्लोड ना हो जाए। तो यहाँ पर इसके टायर इसकी स्पीड को रोकते हैं इससे ज़्यादा ना जाने पर, वरना इससे ज़्यादा भी जा सकती है। Welcome to amazing random fact, मेरा नाम है भारत शर्मा, आप देख रहे हो इसको। आशा करता हूँ आज का दिन आपको बहुत अच्छा बीत रहा होगा। यूएस के अंदर स्टारबक्स ने एक बार एक ऑफर निकाला था कि अगर आप हमारा कार्ड लेते हो और हमारे साथ में रजिस्टर्ड हो जाते हो तो आपको आपके जन्मदिन के दिन फ्री की ड्रिंक मिलेगी, जिसके लिए एक बंदे ने इसका जुगाड़ कुछ यूं निकाला कि उसने तीन सौ पैंसठ दिन का ही रजिस्ट्रेशन करवा लिया जगह जगह पर जाके, जिसके बाद में उसका सीन कुछ ऐसा हो गया था कि उसके लिए अब हर दिन जन्मदिन बन चुका था और स्टारबक्स में वो फ्री की ड्रिंक पिया करता था। आपको ये बात जानकर हैरानी हो जाएगी कि कई कंट्रीज के अंदर वुल्वरीन को ट्रेंड किया जाता है कई लोगों को रेस्क्यू करने के लिए जो एवलांच में दब जाते हैं। दरअसल होता क्या है कि वुल्वरीन का नेचर कुछ इस तरीके का होता है कि ये जो जंगलों में बर्फ में दबी हुई लाशें होती हैं, खड्डा खोद के ये उनको ढूंढ निकालता है। मतलब इसकी नाक इतनी ज़्यादा तेज़ होती है कि ज़मीन में दबी लाशों को भी ये खोज लेता है, जिसके बाद में खोद के ये वहीं पर खाना शुरू कर देता है। तो इसके इसी स्किल के लिए यूज़ किया जाता है इसको एवलांच में दबे लोगों को ढूंढने के लिए। एक सिगरेट की ब्रांड है जिसका नाम है फिलिप मॉरिस, जो कि 1999 में चेक रिपब्लिक को ये कन्विंस करने में लगे हुए थे कि सिगरेट कितनी ज्यादा बेनिफिशियल है गवर्नमेंट के लिए। इससे होता है क्या है कि बंदा बहुत पहले ही मर जाता है, जिसकी वजह से उसकी पेंशन नहीं देनी पड़ती गवर्नमेंट को, और इसी के साथ साथ ओल्ड एज होम पे भी खर्चा नहीं करना पड़ता और कई तरीके के और फायदे हो जाते हैं गवर्नमेंट को। तो गवर्नमेंट को इसको प्रमोट करना चाहिए और अपने लोगों को सिगरेट पिलवानी चाहिए हमारी ब्रांड की। जिसके बाद में इनके खिलाफ इतनी ज़्यादा आउटरीच फैली कि एंटी कैंपेन भी शुरू हो गए और इनके खिलाफ नारेबाजी भी शुरू हो गई कि इस ब्रांड को यहाँ पर नहीं बिकना चाहिए। और जिसके बाद में फिलिप मॉरिस ने खुद माफी भी मांगी थी अपने इस तरीके के बयान के ऊपर। आपको जानकर हैरानी हो जाएगी कि एक ऐसे फंगस की भी स्पीशी है जिसपे साइंटिस्ट काम कर रहे हैं जो कि खाता क्या है, प्लास्टिक। ये प्लास्टिक को अपने आप में ही डिसॉल्व कर लेता है और पता भी नहीं लगता कि वो प्लास्टिक गया कहाँ, लेकिन बहुत छोटा है तो स्मॉल अमाउंट का प्लास्टिक ये डिसॉल्व कर पाता है कुछ टाइम बाद। 1981 में एनएफएल का एक प्लेयर था जिसका नाम था जो डिलैनी, जो देख रहा था कि तीन बच्चे डूब रहे हैं, जहां पर वो अपने दोस्त को बोलता है कि तुम फटाफट से किसी को मदद के लिए बुला के लाओ, मैं कोशिश करता हूं इन बच्चों को बचाने के लिए। वैसे तो मुझे तैरना नहीं आता लेकिन फिर भी मैं कोशिश कर सकता हूं। जहां पर उन्होंने एक बच्चे की जान बचा ली थी, लेकिन बाकी के दो बच्चों की जान बचाने के चक्कर में वो भी डूब गए थे। दरअसल वो ये समझ रहे थे कि पानी कम गहरा होगा और मेरी हाइट इतनी बड़ी है तो मैं चल के उन्हें बचा लूंगा, लेकिन ऐसा नहीं हुआ और वो भी डूब गए। यूएस के अंदर दुनिया की सबसे बड़ी फ्रेश वाटर लेक मौजूद है, जिसको लेक सुपीरियर भी कहा जाता है। इसमें इतना ज़्यादा पानी है जिसको अगर मेजरमेंट की जाए तो लगभग तीन क्वाड्रिलियन गैलन पानी इसमें मौजूद है, जो चाइना, इंडिया, नेपाल, पाकिस्तान, श्रीलंका, बांग्लादेश जैसी कंट्रियों पे अगर डाल दिया जाए तो ये करीबन दो फुट गहरे पानी में डूब सकती हैं। जैसे कि आपको मालूम होगा नासा की फीमेल एस्ट्रोनॉट के बारे में, क्रिस्टीना कोच के बारे में, जो कि एक वर्ल्ड रिकॉर्ड बना रही थी इंटरनेशनल स्पेस स्टेशन पे रोकने का। तो अब उनके टोटल दिन हो चुके हैं करीबन 328, जो कि किसी भी महिला द्वारा सबसे ज़्यादा दिन रुकने का रिकॉर्ड है इंटरनेशनल स्पेस स्टेशन पे। लेकिन अब वो अर्थ पर लैंड हो चुकी है। मेरे हिसाब से उनको तेरह चौदह दिन और वहाँ पे गुजार के आ जाने चाहिए थे, क्योंकि स्कॉट कैली का रिकॉर्ड करीबन 340 दिन का है, जो कि किसी भी एस्ट्रोनॉट द्वारा सबसे ज़्यादा रुकने का रिकॉर्ड है। आपको मालूम है ओलंपिक्स के अंदर जो गोल्ड मेडल दिए जाते हैं वो एक्चुअली में सिल्वर मेडल ही होते हैं, बस उनके ऊपर सोने का पानी चढ़ा दिया जाता है, जिसकी वजह से वो गोल्ड मेडल बन जाते हैं। और उनकी वर्थ करीबन 500-600 यूएस डॉलर के आसपास ही होती है। लेकिन अगर वो प्योर गोल्ड के मेडल हुआ करते तो वो करीबन पच्चीस हज़ार यूएस डॉलर की वर्थ के होते, यानी कि सत्रह लाख पचास हज़ार के। आप में से बहुत लोगों ने 2008 की मूवी कुंफू पांडा तो ज़रूर देखी होगी, लेकिन ये चाइनीज़ मूवी तो थी, लेकिन ये चाइनीज़ नहीं थी। दरअसल इसे वेस्टर्न कंट्रीज़ ने बनाया था, जिसकी वजह से चाइना के अंदर भी डिबेट शुरू हो चुका था कि ऐसा कैसे होता है कि चाइना की मूवी ही चाइना के टॉपिक लेके बाहर की कंट्री हमसे अच्छी मूवी बना देती है और हम अभी तक शू शाशी पे ही अटके हुए हैं। फिलहाल के लिए Amazing Random Facts की इस वीडियो में इतना ही था। अगर ये वीडियो आपको पसंद आती हो तो इस वीडियो को लाइक जरूर करना, शेयर जरूर करना और इसी तरीके की और भी वीडियो देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना और सब्सक्राइब किया है तो बेल का आइकन जरूर दबाना, वरना आपको मालूम नहीं चलेगा मैंने कोई वीडियो डाली भी है।